Hello friends, vision exam Guru में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम आपके लिए लेके आए हैं कैलेंडर भाग दो, मतलब कैलेंडर पार्ट टू। तो जैसे कि आपको पता, आपने देखा ही होगा कैलेंडर पार्ट वन में पाँच मिनट में आपको ये पता लग गया था कि कौन से दिन कौन सा दिन होता है, कौन सी डेट को। सिर्फ हमें क्या चाहिए है, डाटा चाहिए कि डेट चाहिए, मंथ चाहिए और ईयर चाहिए होता था, और जिसकी हेल्प से हम कोई भी दिन निकाल लिया करते थे। तो ठीक है फ्रेंड्स, सिर्फ उसमें आपको बारह डिजिट का कोड याद करना था। लेकिन आज जो कंसेप्ट है इसमें आपको कुछ नहीं याद करना, सिर्फ एक दो मेन बुलेट पॉइंट्स हैं वो याद करने हैं। मैं आपके सामने आज लेके आया हूँ दो तीन बुलेट पॉइंट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो पूछे गए हैं पिछ, पिछले सालों में बहुत से कंपटीशन एग्जाम्स में। और फिर हम बात करेंगे कि आज के पैटर्न नंबर टू की जो दूसरे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए स्टार्ट करते हैं कैलेंडर पार्ट टू। शताब्दी का प्रथम दिन सोमवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार तथा शनिवार में से कोई भी हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, कि जो हमारी जो सेंचुरी नई स्टार्ट होती है तो हम सोमवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार या फिर शनिवार में से कोई भी एक दिन हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, सेकंड बुलेट पॉइंट हमारे पास, साधारण वर्ष की एक तारीख को जो दिन होता है वही दिन उस वर्ष की आखिरी तारीख को भी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हम मान लीजिए, सपोज कीजिए 2018 एक जो है नॉर्मल ईयर है, लीप ईयर नहीं है, तो एक जनवरी को जो दिन होगा, एक जनवरी 2018 को जो दिन था, 31 दिसंबर 2018 को भी वही दिन होगा। अगर मंडे रहा होगा तो वही 31 को भी मंडे रहेगा, अगर 1 जनवरी को वेनसडे रहा होगा तो 31 दिसंबर को भी वेनसडे ही रहने वाला है। बट कंडीशन यह है कि ये सिर्फ नॉर्मल ईयर के लिए एप्लीकेबल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए बढ़ते हैं कुछ और क्वेश्चंस की तरफ, अपने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, कितने वर्षों के अंतराल पर कुल अधिक दिनों की संख्या शून्य हो जाती है? कि जितने अधिक साल होते हैं हमारे पास, जितने भी अधिक दिन होते हैं एक साल में, जैसे कि आपको मैंने कल भी बताया था कि एक साल में जो नॉर्मल ईयर होता है उसमें एक साल में फिफ्टी टू वीक्स यानी कि बावन हफ्ते और एक दिन होता है, एक दिन एक्स्ट्रा होता है। और जो नॉर्मल ईयर से हटके लीप ईयर होता है उसमें बावन हफ्ते और दो दिन एक्स्ट्रा होते हैं। तो ये क्वेश्चन भी ये पूछना चाह रहा है कि कुल ऐसे कितने दिन होते हैं अतिरिक्त जिन जिनकी संख्या जो है शून्य हो जाती है। तो यानी कि क्या 400 वर्ष में क्या होता है, सभी जो एक्स्ट्रा डेज को मिला के सब कुछ शून्य हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, <clears throat> अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू, साधारणतः एक शताब्दी में कितने अधिक वर्ष होते हैं? अधिवर्ष यानी कि लीप ईयर एक शताब्दी में कितने होते हैं? 24 लीप ईयर्स होते हैं। और 400 वर्ष में कितने अधिक लीप ईयर होंगे? 400 वर्ष में होंगे 97, क्योंकि इसमें एक वर्ष बढ़ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की। पहला विश्वव्यापी कैलेंडर किसने, किसकी देन है? जो पहला विश्वव्यापी कैलेंडर आया था वो किसकी देन थी? तो इसका आंसर है जूलियस सीजर। ठीक है फ्रेंड्स, और जो अभी हाल ही में प्रचलित है वो है ग्रेगोरियन कैलेंडर, जो कि पॉप ग्रेगोरियन द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आता है हमारा, यदि आज शनिवार है, अब हमारे पास देखिए यहाँ से फ्रेंड्स एक अलग टाइप के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएँगे। जैसे अगर आज शनिवार है तो सिक्सटी टू यानी कि बासठ दिन बाद कौन सा दिन होगा? तो हमें क्या करना होगा, इस जो बासठ दिया हुआ है, जैसे कि आप कैलकुलेशन में देख भी रहे होंगे, जो सिक्सटी टू दिया हुआ है इसको हमें पहले सेवन से डिवाइड करना होगा। सेवन से डिवाइड करने के बाद बाद आया है आठ सही छः बटा सात, यानी कि एट बार पूरा कंप्लीट उसको डिवाइड करने के बाद सेवन से हमारा रिमाइंडर कितना बचता है, सिक्स बचता है। तो अगर हम शनिवार में सिक्स डेज आगे बढ़ जाएँ तो हमारे पास हमारा आंसर आ जाएगा। जैसे कि शनिवार को हम सिक्स डेज आगे बढ़े, शनिवार के आगे छः दिन बढ़ने पर तो क्या आएगा, शुक्रवार। तो हमारा आंसर शुक्रवार होगा। अगर यदि आज शनिवार है तो बासठवें दिन क्या होगा, बासठ दिन बाद क्या आएगा, शुक्रवार आएगा, यानी कि फ्राइडे आएगा। अब हमारे पास एक टाइप के क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं हमारे पास, आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, यदि एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को बुधवार है, यानी कि एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को उसने खुद ही दे दिया है कि बुधवार है, तो एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को कौन सा दिन होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक दिन हमेशा एक्स्ट्रा बढ़ जाता है, मतलब अगर एक साल, अगर जैसे एक, एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे है और एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में पहुंचना है तो हमें क्या करना होगा, एक दिन आगे फॉरवर्ड हो जाएगा। जैसे बुधवार है तो बृहस्पतिवार हो जाएगा। लेकिन यही कंसेप्ट, क्योंकि हमारा एक नॉर्मल ईयर में मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था वीडियो में, एक दिन एक्स्ट्रा होता है। ऐसे ही लीप ईयर अगर होगा, लीप ईयर में दो दिन एक्स्ट्रा होंगे। लीप ईयर हम कैसे निकालेंगे, किसी भी ईयर को अगर फोर से डिवाइड करते हैं पूरी पूरी, जैसे nineteen six, nineteen ninety six है, इसको हम फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर से डिवाइड ये हो जाएगा, बट कंडीशन ये है कि हमारा फरवरी तो काउंट हो ही नहीं रहा है, हमें जनवरी तक देखना है। तो यानी कि जनवरी में, इसके फरवरी में तो दो दो दिन हो गए, लेकिन यहाँ पे एक ही दिन काउंट होगा। ठीक है, तो फर, जन, एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे तक एक दिन बढ़ जाएगा, मतलब बुधवार था तो बृहस्पतिवार आ जाएगा, तो हमारा आंसर बृहस्पतिवार हो जाएगा। तो अब आते हैं question number seven. Question number seven कहता है, यदि एक मार्च उन्नीस सौ पचानवे को बुधवार हो तो एक मार्च उन्नीस सौ छियानवे को कौन सा दिन होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसी क्वेश्चन को देखिए, पहले मैंने बोला था जनवरी टू जनवरी चल रहा था, जिसमें कि 96 एक लीप ईयर था 1996, उसका फरवरी काउंट नहीं हो रहा था। लेकिन अब मार्च टू मार्च आया है, जिसमें कि 1996 ईयर का फरवरी भी काउंट हो चुका है, जिसमें कि एक दिन एक्स्ट्रा है। तो यानी कि अब हमें एक दिन तो लगाना ही पड़ेगा नॉर्मल ईयर वाला, एक दिन और ऐड करना पड़ेगा लीप ईयर वाला। तो टोटल कितने होंगे? टू डेज़। तो बुधवार में अगर टू डेज़ ऐड करेंगे तो बन जाएगा हमारा शुक्रवार। तो एक मार्च उन्नीस सौ पचानवे को बुधवार है तो एक मार्च नाइनटीन नाइन्टी सिक्स यानी उन्नीस सौ छियानवे को क्या होगा? शुक्रवार होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं हमारे आगे, आगे क्वेश्चंस की तरफ। तो फ्रेंड्स आइए आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है कि यदि 23 जुलाई 1974 को बुधवार था तो 23 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को कौन सा दिन होगा? यानी कि आपको देख रहे होंगे यहाँ पर डेट सेम है, डेट सेम है, सिर्फ ईयर का डिफरेंस दिया गया है। तो हमने आपको, मैंने आपको स्टार्टिंग में आज की वीडियो का कंसेप्ट बताया था कि हर जो साल होता है उसमें एक हम जो एक्स्ट्रा दिन होता है वो लिख लेंगे। जैसे 75, 76, 77, 78, मैंने यहाँ पर 82 तक लिख लिया है। तो 75 हमारा एक नॉर्मल ईयर था तो उसका एक्स्ट्रा दिन वन था, 76 हमारा लीप ईयर है, दो दिन एक्स्ट्रा लिख दिए, और ऐसे ही 77 नॉर्मल ईयर था। जो नॉर्मल ईयर है उनके सबके नीचे वन लिख देंगे और जो लीप ईयर है उनके नीचे टू लिख देंगे। अब सबको काउंट करना है, सबको काउंट करके हमारे पास कितना आ रहा है? टेन। यानी कि हमारे पास 74 से लेके 82 तक ईयर जो हैं उनमें हमारे पास टेन डेज एक्स्ट्रा बने हैं। तो टेन को सेवन से डिवाइड करेंगे तो हमारा थ्री जो है शेषफल बचेगा, यानी कि रिमाइंडर थ्री बचा। तो हमारा बुधवार था, बुधवार में अगर हम तीन दिन ऐड करेंगे तो हमारा बन जाएगा शनिवार। तो जब हमारा शनिवार बन गया तो हमारा तेईस जुलाई उन्नीस सौ बयासी यानी एटी टू को कौन सा दिन होगा? शनिवार का दिन होगा। होप करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है 17 जनवरी 1981 को मंगलवार हो तो 17 जनवरी 1971 को कौन सा दिन होगा? अब देखिए फ्रेंड्स, एक बात यहाँ पे एक कंसेप्ट मैं आपको बताना, पहले जो क्वेश्चन पढ़ा था हमने उसमें पहले का दिया हुआ था, बाद का ईयर का पूछा था। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ उल्टा हो रहा है। यहाँ पर पहले बाद का दे दिया गया और प्रीवियस ईयर का पूछा गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमें कुछ नहीं करना, यहाँ पे हमें पीछे चलना है सिर्फ। और ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आपको जनवरी दिख रहा होगा, जनवरी है तो हमें फरवरी यहाँ पर 1981 का लेने की जरूरत नहीं है। 1980 जैसे कि आपको पता है लीप ईयर है तो उसका टू लिख दिया, 79 का वन लिख दिया, ऐसे ही सबका हम 71 तक लिखते चले गए। और सबको जब ऐड किया तो हमारे पास एक्स्ट्रा डेज जो हर 81 से 71 के बीच जो हमारे हर साल के एक्स्ट्रा डेज को जब हमने काउंट किया तो हमारे पास कितने बने, 13। और उसको जब सेवन से डिवाइड करा तो हमारा क्या बचा, रिमाइंडर सिक्स बचा है। तो फ्रेंड्स हमने आप मैंने आपको टेबल एक बनी हुई दिख रही होगी आपको, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. तो ट्यूसडे को 1981 था हमारा 17 जनवरी, तो उससे सिक्स डेज पीछे जाएंगे। सिक्स डेज पीछे जाने के बाद आपको वेनसडे पे पहुंचेंगे आप। जैसे ही वेनसडे पे पहुंचेंगे तो क्या हो जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। सेवनटीन जैन 1971 को कौन सा दिन होगा? वेनसडे होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, और अगर आपने कैलेंडर वीडियो वन पार्ट वन अच्छे से कंप्लीट कर लिया और ये पार्ट टू अच्छे से कंप्लीट कर लिया तो आपको कैलेंडर में और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये सफिशिएंट है इतना डाटा। ठीक है फ्रेंड्स, और शॉर्ट ट्रिक के साथ है तो थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा कंसेप्ट माइंड में लगाना पड़ेगा और पूरा पूरा कैलेंडर आपके माइंड में बिल्कुल अच्छे से क्रिएट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और पूरे मार्क्स आपके हाथ में। अब आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, आज का लास्ट क्वेश्चन। 12 मार्च 2017 को रविवार था। 12 मार्च 2017 को क्या था? रविवार था। तो 12 मई 2018 को कौन सा दिन होगा? तो यानी कि फ्रेंड्स देखिए आप यहाँ पर क्या कर रहा है, डेट सेम है लेकिन मंथ वेरी कर रहे हैं। ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये छोटी छोटी सी मिस्टेक्स होती हैं पेपर के अंदर। को क्या करेगा, कभी डेट सेम कर देगा, ईयर बदल देगा, कभी ईयर सेम कर देगा, डेट्स बदल देगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, बारह बारह सेम है लेकिन यहाँ पे मार्च और मई में इन्होंने अलग अलग कर दिया है इसको। ठीक है फ्रेंड्स, तो 12 मार्च 2017 को संडे था, तो हमने क्या किया, 12 मार्च 2017 को संडे था तो 12 मार्च 2018 को हमने निकाल लिया कौन सा दिन होगा। जैसे आपको पता है कि हमेशा एक एक्स्ट्रा डे होता है और इनमें से कोई भी एक लीप ईयर नहीं है, तो यानी कि एक ही एक्स्ट्रा डे होगा। तो संडे में वन ऐड किया तो हमारा क्या आ गया, मंडे। तो यानी 12 मार्च 2018 को क्या होगा, मंडे होगा। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन हमें तो मई तक पहुंचना था, तो मई का हम क्या करेंगे, अब आपके सामने एक टेबल दिख रही होगी आपको, मार्च लिखा हुआ है, अप्रैल लिखा हुआ है, मई लिखा हुआ है। तो मार्च के हमने ट्वेल्व डेज तो काउंट कर लिए, ट्वेल्थ तक तो ट्वेल्व डेज को हमारा ट्वेल्थ दो तारीख थी, बारह तारीख को हमारा मंडे था। उसके बाद जो इकतीस में से बारह को माइनस करें तो हमारे पास बचते हैं उन्नीस दिन, तो मार्च के बचे उन्नीस दिन। अप्रैल होता है थर्टी डेज़ का, तो हमारे पास थर्टी डेज़ अप्रैल के बचे हैं, और मई के हमें बारह दिन लेना है क्योंकि बारह मई तक का ही हमें निकालना है। तो इन सबको हमने क्या किया, ऐड कर लिया, तो हमारे पास दिन कितने आ गए, sixty one upon seven. Sixty one जब आ गया, इसको सेवन से डिवाइड करेंगे तो एट कंप्लीट कट जाएगा, रिमाइंडर बचेगा फाइव। तो फाइव रिमाइंडर बचा है, तो मंडे अगर हमारे पास आ गया था बारह मार्च का, उसमें अगर हम फाइव और डेज ऐड कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं फाइव से, तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो मंडे में जब फाइव डेज ऐड किया तो हमारा आंसर आया सैटरडे। तो यानी कि बारह मई 2018 को क्या होगा, सैटरडे होगा फ्रेंड्स। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारा ये पूरा चैप्टर कैलेंडर फिनिश हो जाता है। और अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स, और बने रहिए अपने चैनल विजन एग्जाम गुरु के साथ, और वेट कीजिए नेक्स्ट वीडियो का। तब तक के लिए okay bye, take care friends, and thank you for watching us.